Well students, last video में हमने किया था factors, common factors through Venn diagram, then हमने मल्टीपल्स और कॉमन मल्टीपल्स का टॉपिक किया था। अब हम अपने टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे और अब हम करेंगे HCF by Venn diagram. Well students, आज हम करेंगे HCF by prime factorization और देखें हम किस तरीके से इसको करते हैं। अगर हमें कहा जाए कि HCF of 12 and 18 find out करें थ्रू prime factorization, तो इसके लिए आप क्या करोगे, आपने सबसे पहले एक टेबल ड्रॉ करना है इस तरह से और देखना है कि टू से हमेशा स्मॉलेस्ट नंबर से स्टार्ट करना है और आपने देखना है कि टू के टेबल में ट्वेल्व आता है, आता है तो किस नंबर पर आता है। तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व होता है, तो इस तरीके से आपने लिखना है। टू को यहाँ मेंशन करना है और टू कितने ज़ा ट्वेल्व होता है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो सिक्स आप यहाँ मेंशन करोगे। उसके बाद आगे आपने क्या करना है, अगला नंबर इस तरीके से आपने लाइन लगानी है और अगला नंबर है आपके पास सिक्स। अब आपने देखना है कि टू के टेबल में सिक्स आता है, यस बिल्कुल आता है, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब आपने देखना है कि थ्री के टू के टेबल में थ्री आता है, थ्री जो है वो टू के टेबल में नहीं आता, तो अब आपने टू से अगला नंबर देखना है। अगला नंबर है थ्री, थ्री के टेबल में थ्री कब आता है, थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये सारे जो हैं आपके फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व हैं, ठीक है। अब आप अगेन दोबारा इसी तरीके से टेबल ड्रॉ करेंगे और यहाँ मेंशन करेंगे एटीन। उसके बाद आप देखें टू कितने ज़ा एटीन होता है, टू नाइन ज़ा एटीन, टू के टेबल में नाइन नहीं आता। Next number three, three three ज़ा नाइन, अगेन थ्री आ रहा है आपके पास, थ्री वन ज़ा थ्री। तो अब आपने इसको इस तरह से लिखना है, factors of, factors of twelve is equals to two multiply two multiply three. उसके बाद आपने लिखना है factors of eighteen is equals to two multiply three multiply three. इसके बाद आपने क्या देखना है कि दोनों फैक्टर्स में कॉमन आपके पास फैक्टर्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ देखें टू दोनों में आ रहा है, इन, इसको हाईलाइट कर दें। इसके बाद थ्री जो है वो भी को दोनों में आ रहा है, तो थ्री को आपने हाईलाइट कर दिया और ये आपके हो गए कॉमन फैक्टर्स। कॉमन फैक्टर्स भी होंगे प्लस ये आपके HCF भी है, ठीक है। तो आप यहाँ लिखोगे HCF is equals to two, आपके पास यहाँ पे टू टाइम्स हैं, जबकि जब हम कॉमन लेते हैं तो उसको वन टाइम लिखते हैं, तो आप यहाँ टू सिर्फ वन टाइम लिखोगे। इसी तरह थ्री भी आप यहाँ पर वन टाइम लिखोगे, मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है। टू थ्री ज़ा क्या होता है सिक्स, तो इट मीन्स कि आपके पास ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड एटीन का HCF क्या आया है सिक्स। सो इस तरीके से HCF by prime factorization find out करते हैं। अब कहा जाए कि इसी क्वेश्चन को आपने Venn diagram के थ्रू करना है, तो आपने जस्ट क्या करना है, आपने इस तरह से सर्कल्स ड्रॉ करने हैं, ठीक है।
इस पोर्शन में आपने वो नंबर्स लिखने हैं जो आपका HCF आया है। इस पोर्शन में आपने फैक्टर्स ऑफ 12 लिखने हैं और इस पोर्शन में आपने फैक्टर्स ऑफ 18 लिखने हैं। ठीक है, तो आपके पास यहाँ पर क्या आया है, HCF, कॉमन फैक्टर्स कौन कौन से हैं, 2 और 3, वो आप यहाँ लिख दें। ठीक है, इसके अलावा आपके पास कौन सा नंबर जो है वो बच रहा है, 2 और 3 तो आपने लिख दिया। अब 12 में कौन सा नंबर बच रहा है आपके पास, 2, तो वो आप इस पोर्शन में लिखोगे। और आपके पास फैक्टर्स ऑफ 18 में कॉमन लेने के बाद कौन सा नंबर बच रहा है, 3, तो 3 जो है वो आप इस पोर्शन में लिखोगे। और आप यहाँ मेंशन करोगे इस तरह से फैक्टर्स ऑफ 12, ठीक है, और यहाँ मेंशन करोगे फैक्टर्स ऑफ 18। तो इस तरीके से हम HCF by prime factorization find out करते हैं थ्रू Venn diagram.